व्यापारियों को टैक्स चोरी करना भारी पड़ सकता है। जीएसटी विभाग द्वारा टैक्स चोरी करने वाले व्यापारियों की जांच की जा रही है। जल्द ही विभाग की तरफ से ऐसे व्यापारियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। जीएसटी विभाग के कमिश्नर ने कहा कि शहर में जीएसटी का नया ऑफिस शुरू हो चुका है। बीएसएनएल ऑफिस में नया ऑफिस शुरू हो चुका है। इसमें डिप्टी कमिश्नर सहित सभी अधिकारी मौजूद रहेंगे। यह लोग व्यापारियों के सीधे संपर्क में रहेंगे। व्यापारी भी अपनी समस्या लेकर अधिकारियों के पास पहुंच सकेंगे तो अधिकारी गड़बड़ी करने वाले व्यापारियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई कर सकेंगे।
का मैं कहना चाहूँगा कि हमारा जो हेडक्वार्टर है वो सूर्यनगर में है, तो कमिश्नरेट का हेडक्वार्टर तो अभी भी सूर्यनगर में ही रहेगा, लेकिन वहाँ पर जो डिवीज़न थी, डिवीज़न ए और डिवीज़न बी, जो वहीं से फंक्शन करती थी, अब उनको हम लोगों ने यहाँ पे बीएसएनएल की बिल्डिंग में ट्रांसफ़र कर दिया है। एक तो क्योंकि उनका जो एरिया कवर था वो alwar डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड था, तो अब हम लोग टैक्स पेयर के और ज़्यादा पास आ रहे हैं। जो लोग हैं उनको इजी रहेगा, यहाँ टैक्स पेयर को इजी रहेगा मोटी डूंगरी में आने के लिए। दूसरा जो है कि स्पेस की थोड़ा कॉन्स्टेंट था अपने alwar हेडक्वार्टर में, वो प्रॉब्लम भी यहाँ पे आकर के दूर।
अच्छा, तो मंत्रियों से मिले थे तो उस पर क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, भ्रम किस
मतलब अपने वर्क को लेकर वो बड़े, उन्होंने निवेदन भी किया था जो पिछली बार वित्त मंत्री जी यहाँ आए थे।
उसमें जो है बड़ा क्लैरिफिकेशन, जब ये सीजीएसटी और एसजीएसटी बेसिकली जब इम्प्लीमेंट हुआ 1 जुलाई 2017 से, तो बड़ा क्लियर कट डिवीजन था कि जो रजिस्ट्रेशन होगा किसी भी एसएससी का, उसके बेसिस पे ही जो है जुडिक्शन डिवाइड होगी। यदि आज की डेट में किसी भी टैक्स पेयर एसजीएसटी में आता है, इसका मतलब उसका रजिस्ट्रेशन जो है स्टेट जीएसटी में हुआ है, और कोई टैक्स पेयर सेंटर में आता है तो उसका रजिस्ट्रेशन सीजीएसटी में है। तो जो टैक्स पेयर है उसको पता है, और ये पूरा कंप्यूटर जनरेटेड है। कंप्यूटर में जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करेंगे वो ऑटोमेटिकली आइदर उनको एसजीएसटी में देगा या सीजीएसटी में देगा। तो भ्रम वाली स्थिति जो है, जो स्टार्टिंग में थी, अब वो काफी हद तक दूर हो गई है।
अभी आप लोग ये अपन कलेक्ट कर पाते हैं इस कमिश्नरेट के थ्रू।
यदि आप जो है alwar कमिश्नरेट की बात करें तो हम लोगों ने फरवरी में ही जो हमको टारगेट दिया गया था, लगभग 4000 850 के करीब था वो टारगेट, वो हमने अचीव कर लिया है। और अब हम लोग 5000 करोड़ से ऊपर का रेवेन्यू जो है सरकार को कलेक्ट करके दे रहे हैं। मार्च का जो रेवेन्यू है वो अभी हमें पता लगेगा, बट हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये 500 के करीब के आसपास रहेगा।
इस नए कार्यालय के सब डिवीजन में कितने लोग वर्किंग करेंगे?
ये जो कार्यालय यहाँ पे शिफ्ट हुआ है, ये डिवीजन ए और डिवीजन बी हुआ है। ये हेडेड बाय असिस्टेंट कमिश्नर होगा। उनके नीचे जो स्टाफ है वो 5 रेंजेस हैं और हर एक रेंज जो है it is manned by superintendent साहब, और उनके साथ एक इंस्पेक्टर होते हैं। तो ओवर इन ऑल यदि हम लोग कैलकुलेट करते हैं तो एक डिवीजन में लगभग 15 से 20 का स्टाफ होता है और दूसरी डिवीजन में तो टोटल मिलाकर के यहाँ पर जो है 30 के करीब जो है स्टाफ होगा।
एक आपने जागरूकता के नाम पर एक बोर्ड लगा रखा है, तो क्या इस तरह के अभियान आप जो अपनी 14 जो अपने पास डिस्ट्रिक्ट हैं उनमें किस तरह अपन रियायत करते हैं?
ये एक ट्रेड अवेयरनेस जो प्रोग्राम है वो हमारा रेगुलर एक प्रोग्राम हम लोग चालू करते ही हैं। उसमें हम लोग इंटरेक्शन करते हैं सभी टैक्स पेयर्स से, कोशिश करते हैं जो बिग टैक्स पेयर्स हैं, और दूसरा जो एसोसिएशंस जो बनी हुई हैं उनके साथ हम लोग एक रेगुलरली इंटरेक्शन मीटिंग रखते ही रखते हैं, जिससे जिसकी कोई भी ग्रीवेंस वगैरह हो या कोई क्लैरिफिकेशन हो वो हम लोग दूर करते हैं।
एक सर महत्वपूर्ण सवाल, कंपनी इस तरह की आई है आपकी निगाह में या उन पर अभी कार्रवाई करने का विचार?
नहीं, आपने जो है इनफैक्ट ये मेरे लिए भी बड़ा सीरियस कंसर्न है, क्योंकि मैं जो फेक इनवॉइसिंग का जो धंधा है उसको मैं सबसे ज़्यादा चैलेंज मानता हूँ इकोनॉमी के लिए, और उसके लिए जो मैकेनिज्म जो है हम लोगों ने बनाया हुआ है, we are working on that one. मेरी जो है आपके माध्यम से टैक्स पेयर्स के लिए भी ये रिक्वेस्ट है कि कृपया जब भी कभी उनके पास कोई भी सामान आता है तो वो उसकी बैकग्राउंड वेरिफिकेशन जरूर कराएं या फर्जी इनवॉइसिंग के जाल में ना फंसें। बाकी जो एक्शन हम लोगों को लेना है वो हम लोग एक्शन ले ही रहे हैं उनके खिलाफ, और मैक्सिमम जो है उसको हम लोग निप इन the bud करने की कोशिश करते हैं कि जो रजिस्ट्रेशन यदि कोई नया आदमी ले रहा है जो फर्जी इंटेंशन से ले रहा है उसको हम लोग वहीं खत्म करते हैं।